आप सभी को कंफ्यूज करने में अहम भागीदारी अपने मीडिया और प्रेस की भी है और गलती से इस मीडिया का मैं भी हिस्सा हूं, जो कि आपको लास्ट तक अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी कि ये बातें पूरी घुमा फिरा के अलग-अलग बातें बताई जा रही है और आपको कंफ्यूज किया जा रहा है। और Tour Of Duty का ये प्रस्ताव है, इसमें कुछ दम नहीं दिखाई देता। तो जानते हैं क्या है ये बातें। फर्स्ट मैं क्लियर कर दूं, ABP News और कई अन्य मीडियाओं में काफ़ी कंफ्यूजन है, जो कि यहाँ पे बताया गया है इसके टाइटल में कि ये इंटर्नशिप प्रोग्राम है, मीन इंटर्नशिप का ये प्रस्ताव है। तो इंटर्नशिप और जॉब में काफ़ी फर्क होता है। इंटर्नशिप में वह फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाती आपको जो कि जॉब में मिलती है। तो फर्स्ट ये बात क्लियर हो जाती है। यहाँ पे एक बड़ा कंफ्यूजन देखने को मिल रहा है जो कि आपको कंफ्यूज किया जा रहा है। उसके बाद ABP News वाले क्या बात कर रहे हैं वो सुनते हैं।
एंट्री की प्रक्रिया पहले जैसी रहेगी। प्रवेश परीक्षा पास करने के बाद ही मौका मिलेगा। जवान और अफसर दोनों पदों के लिए तैनाती होगी। तो अगर आप युवा हैं, फिट हैं, टैलेंटेड हैं और आपके पास डिग्री है तो आपके लिए ये सुनहरा मौका है।
यह क्लिप सुनने के बाद आप जरूर कंफ्यूज हो गए होंगे। ABP News वाले ये कह रहे हैं कि ये तीन साल भर्ती होने का जो चांस मिलेगा वह केवल डिग्री पास युवाओं को मिलेगा। तो एक तरफ ये बात करते हैं जवानों की और ऑफिसर्स की और नाइन मंथ की ट्रेनिंग पास करने की, और उसके साथ साथ पहले जैसी चयन प्रक्रिया होती थी वैसी ही चयन प्रक्रिया होगी तीन साल के लिए ड्यूटी देने के लिए। और एक तरफ बात करते हैं इंटर्नशिप की। इंटर्नशिप और जॉब में काफ़ी फर्क है, तो इन्होंने इसे जॉब बना दिया, टाइटल में इन्होंने इंटर्नशिप बनाया और अभी पूरे जो वीडियो है इनका उसमें इन्होंने जॉब बना दिया। तो यहाँ पे काफ़ी कंफ्यूजन चल रहा है और आगे देखते हैं क्या क्लिप चलती है।
आप इसको Tour Of Duty बोलते हो, सेना टूरिज्म स्पॉट नहीं है। अगर आप में देशभक्ति का मादा है तो सोना के, सेना के अलावा और भी कई नौकरियां आप कर सकते हो। देशभक्ति।
देखिए, ये बात क्लियर होनी चाहिए कि अभी इंटरनल नोट के लेवल में है, अभी कंसीडर किया जा रहा है, अभी इसका फैसला नहीं हुआ है, इसके जो मापदंड है वो अभी पूरे नहीं किए हैं, लेकिन जैसे ख्याल है।
रिटायर्ड जनरल राज कादियान जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, Indian Army कोई टूरिज्म स्पॉट नहीं है जो कि आपने इसको Tour Of Duty नाम दिया है। हिंदुस्तान में बच्चा बचपन से ही सपने सजा लेता है फौज में भर्ती होने के। उसका हमेशा यही प्रयास होता है कि वह फौज में भर्ती हो, पूरी जी जान लगा देता है, अपनी पूरी जवानी उस फौज के नाम पे लगा देता है, पूरी जी जान से मेहनत करता है। उसको ये तीन साल की खैरियत नहीं चाहिए। एक तरफ आप बात करते हैं कि अधिकारियों की कमी होने के चलते यह कदम उठाया जा रहा है और दूसरी तरफ आप बात करते हैं कि बजट कम हो जाएगा, सेना को फायदा होगा। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत करिए युवाओं को, यहाँ पे काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि ये जवानों की भर्ती होगी या अफसरों की भर्ती होगी, क्या ये इंटर्नशिप प्रोग्राम है। इंटर्नशिप प्रोग्राम ऑलरेडी इंडिया में चल रहा है, इंडियन नेवी में इंटर्नशिप प्रोग्राम चलते हैं जो कि इंजीनियर जो युवा होते हैं उनको इंटर्नशिप करने का मौका मिलता है इंडियन नेवी में, नेवल डॉकयार्ड में उनको मौका मिलता है जॉब करने का, इंटर्नशिप करने का। तो यहाँ पे उनको उतनी फैसिलिटीज़ नहीं दी जाती जितने नेवी का जो एक सोल्जर होता है, जो एक ऑफिसर होता है। काफ़ी कम उन्हें कुछ फैसिलिटीज़ मिलती है, सैलरी भी आधी उनको सैलरी मिलती है इंटर्नशिप वालों को, एक ऑफिसर या फिर सोल्जर्स की कंपेयर किया जाए तो। इंटर्नशिप प्रोग्राम ऑलरेडी बहुत अलग होता है और यहाँ पे केवल बात चल रही है, तो आप कंफ्यूज ना होइए। और इसकी जो ऑफिशियल लिंक है ABP News वालों की, मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप खुद से सुनिए और आपको कैसे बातों में घुमाया जा रहा है आप खुद समझोगे। आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने सभी मित्रों के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching our video. जय हिंद, जय भारत।